What a night, what a night. क्या रात थी सर्वाइवर सीरीज की। लगभग 10 साल बाद एक ड्रीम कम ट्रू हुआ रेसलिंग फैंस का। फाइनली CM Punk वापस आ चुके हैं WWE में। वाकई सर्वाइवर सीरीज की कंप्लीट वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूं। अब इस वीडियो में पंक से रिलेटेड ही बात करने वाले हैं जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है, और बात करेंगे OFF-AIR में क्या-क्या कंट्रोवर्सी हुई है CM Punk के आने के बाद। वीडियो काफ़ी कमाल की होने वाली है, उम्मीद है आप सभी को पसंद आएगी, तो प्लीज़ लाइक करे बिना बिल्कुल ही मत जाइएगा। सर्वाइवर सीरीज का मेन इवेंट जहां team Cody versus Drew McIntyre Judgment Day के बीच मैंस वॉर गेम मैच दिखा। इस मैच में रैंडी ऑर्टन केज में आके बंद नहीं हुए, वहीं पूरे शो में टीम कॉडी को ये कहते दिखाया कि रैंडी ऑर्टन शो पे नहीं है, वो कब आएगा, आएगा भी या नहीं। तो सबको लगा होगा कि भैया कुछ ना कुछ ट्विस्ट होगा, हो सकता है रैंडी ऑर्टन शो में ना हो और कोई और सुपरस्टार उनकी जगह आके ले। जब एक एक करके सभी सुपरस्टार की एंट्री हुई और लास्ट में टीम कॉडी के मेंबर को एंटर होना था, यानी कि रैंडी ऑर्टन को एंटर होना था, तब कोई और नहीं आया। आई तो रेहा रिप्ले, उनके पास money in the bank briefcase था, बट तभी यहाँ रैंडी ऑर्टन का म्यूजिक हिट होता है, उनका रिटर्न हुआ, वो दिखे, कॉम्पीट करा और मैच भी जीत लिया अपनी टीम के साथ। अब सब कुछ नॉर्मली एंड सा होता हुआ दिखाई दे रहा था, तभी यहाँ पे CM Punk का म्यूजिक हिट होता है और उनका थीम म्यूजिक जैसे ही हिट हुआ तो भाई मुझे तो पहले बिलीव ही नहीं हुआ, लेकिन जब CM Punk सामने प्रकट हो गए तब बिलीव हुआ कि हाँ भाई CM Punk फाइनली वापस आ चुके हैं। मोस्ट अवेटेड रिटर्न था CM Punk का जो कि हो चुका है। काफ़ी रूमर्स रिपोर्ट उनके रिटर्न को लेके आ रही थी और वो अब हो चुका है। 2014 के बाद अब 2023 में CM Punk WWE में दिखे हैं, जिसकी उम्मीद कुछ टाइम पहले तक शायद किसी को नहीं होगी। AEW से जब उन्हें निकाला गया तब इसकी उम्मीदें जगी और ये कारनामा हो पाया है। अब बात कर लेते हैं क्यों CM Punk 9 साल बाद WWE में वापस लौटे हैं, वो भी तब जब विंस मैकमैन, ट्रिपल एच और CM Punk के बीच बहुत ज़्यादा हीट थी। जिस तरह से CM Punk को WWE ने निकाला था उसके बाद उसके बाद चांसेस बहुत कम थे कि वो कभी WWE में लौटेंगे भी, बट ऐसा हो चुका है। ऐसा इसलिए भी हुआ है क्योंकि WWE से निकाले जाने के बाद CM Punk UFC, AEW और भी प्रमोशन में ट्राई कर चुके हैं, बट कहीं उनकी बात बनी नहीं है। अब CM Punk के पास केवल WWE एक ऑप्शन था, अगर वो नहीं उसको चुनते तो फिर शायद उन्हें प्रो रेसलिंग छोड़ के घर बैठना पड़ता या कुछ और काम वगैरह करना पड़ता। वहीं सोने पे सुहागा ये भी है कि WWE के हेड ऑफ क्रिएटिव इस टाइम ट्रिपल एच हैं, विंस मैकमैन WWE में अभी उस तरह से पावर में नहीं है, इसलिए CM Punk और ट्रिपल एच ने जो कुछ हुआ उसको साइड में रखा, ईगो दोनों ने साइड में रख के, और ये पॉसिबल हो पाया, जो कि वाकई अच्छा है। वहीं CM Punk को भी और ट्रिपल एच को भी ये समझ आ गया कि भाई दोनों को एक दूसरे की ज़रूरत है। पंक अगर WWE में आएंगे तो पैसा बनेगा, और अगर, अ, पंक WWE में आते हैं तो उनके लिए भी एक तरह से फ़ायदेमंद होगा, क्योंकि उन्हें एक तरह से फुल टाइम जॉब भी मिल जाएगी। तो ये पॉसिबल इसीलिए हो पाया कि दोनों ने अपना ईगो साइड में रख दिया है। वहीं पंक से रिलेटेड अब तक जो सामने आया वो मैं आपको बता देता हूँ। WWE और पंक के बीच 3 साल की डील साइन हुई है, ऐसा बताया जा रहा है। वहीं पंक के सबसे क्लोज किसी ने रिवील करा है कि लास्ट वीक ट्रिपल एच और CM Punk की लंबी बातचीत हुई है, जो कि शायद 1 घंटे से ज़्यादा चली है।
वहीं रूमर्स तो ऐसे भी हैं कि लास्ट वीक ही डब्ल्यू डब्ल्यू और CM Punk के बीच पहली बार बातचीत हुई है, जिससे मैं तो बिल्कुल एग्री नहीं हूँ। ऐसा नहीं हो सकता कि लास्ट वीक पहली बार बात हुई और CM Punk का रिटर्न हो गया और वो तैयार हो गए, ट्रिपल एच भी तैयार हो गए। भाई काफ़ी बार बातचीत हुई होगी तब जाके ये पॉसिबल हो पाया है। वहीं W W staff, representative, creative और टैलेंट्स को CM Punk के रिटर्न की कोई जानकारी नहीं थी। बताया जा रहा है कि CM Punk के रिटर्न से कुछ मिनट पहले उस रास्ते को साफ करा गया, मतलब वहाँ से सबको हटा दिया गया, सभी को वहाँ से हटाया गया। उसी टाइम ट्रिपल एच ने शो को संभाला और ये हो पाया। वहीं प्रोडक्शन वालों को भी इसकी जानकारी नहीं थी। बताया जा रहा है कि प्रोडक्शन में शायद ट्रिपल एच ने खुद जाके CM Punk का म्यूजिक हिट करा है, इसी वजह से CM Punk का रिटर्न ऐसे कराया गया बिल्कुल एंड टाइम पे, क्योंकि बीच शो में कराते या किसी पे अटैक वगैरह करवाते तो क्रिएटिव्स, टैलेंट, इन सभी को ये सब बताना पड़ता, क्योंकि उन्हें भी तैयार होना पड़ता कि हाँ भाई यहाँ पे रिटर्न होने वाला है। अब आ जाते हैं OFF-AIR में क्या हुआ। CM Punk का रिटर्न हुआ, वो स्टेज पे थे, फैन से वो मिल रहे थे, तभी भैया सेथ रॉलिंस उनको देख के काफ़ी एंग्री हो गए और नाराज़ दिखाई दिए। वो रिंग से निकल के बाहर आए, उन्हें Cody Rhodes, Sami Zayn, Corey Graves, Michael Cole ने पकड़ा हुआ था। सेथ रॉलिंस लगातार चिल्ला रहे थे, गुस्सा दिखा रहे थे और मिडिल फिंगर्स भी वो CM Punk को दिखा रहे थे। उनको पीछे से पकड़ा गया था। वहीं रेहा रिप्ले भी पंक के रिटर्न को देख करके इस तरह से रिएक्ट कर रही थी, चल चल निकल। अब सेथ रॉलिंस का ऐसा रिएक्शन रियल है या केवल डब्ल्यू डब्ल्यू ई का पार्ट है या डब्ल्यू डब्ल्यू ई इन दोनों के बीच अभी से हीट जनरेट करना चाह रही है, ये तो खैर टाइम बताएगा। अगर रियल है तो वाकई ये बहुत गलत है, ऐसा नहीं होना चाहिए था, क्योंकि पंक बहुत टाइम बाद वापस आए हैं और उनके आते ही ऐसा माहौल होगा तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई के लिए सही नहीं होगा, क्योंकि सबको पता है कि ए ई डब्ल्यू में CM Punk जब थे तो क्या माहौल था। वहीं ऐसा करके डब्ल्यू डब्ल्यू ई ने ये तो जता दिया है कि पंक और सेथ रॉलिंस जल्दी आमने सामने आएंगे। वहीं ट्रिपल एच को काफ़ी अलर्ट रहना होगा। सेथ रॉलिंस काफ़ी पहले एक इंटरव्यू में CM Punk को कैंसर भी बता चुके हैं। वहीं आपको बता दूं, ट्रिपल एच ने CM Punk को लेकर प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि अगर आप वही हो जो 10 साल पहले थे तो आपने गड़बड़ कर दी है। एवरीबडी ग्रोज, मतलब कि सबको बढ़ते हैं, सब बढ़ते हैं, उन्होंने एक तरह से ये बोला है। मैं आपको ये भी बता दूं कि रायबैक चचा, रायबैक जो पहले डब्ल्यू डब्ल्यू ई में थे, उन्होंने कल एक ट्वीट करके कहा था कि अगर CM Punk W W E में रिटर्न करते हैं तो वो रेसलिंग से रिटायरमेंट ले लेंगे और पंक का रिटर्न हो चुका है तो रायबैक चाचा जाओ, रिटायर हो जाओ और घर पे जाके आराम से सो। वहीं सेथ रॉलिंस के साथ साथ ड्रू मैकेंटायर को लेकर के भी एक अपडेट आ रही है। ड्रू मैकेंटायर जैसे ही मैच खत्म हुआ और अनाउंसर विनर अनाउंस कर रहा था, तभी यहाँ से ड्रू मैकेंटायर निकल के जाते हुए दिखाई दिए हैं। वो काफ़ी गुस्से में थे, फेस पे हाथ रख के जा रहे थे वो, और बताया जा रहा है कि वो बैक स्टेज लॉकर रूम में अपने रूम में जाके किवाड़ धाड़ मारते हैं, अपनी हुडी वगैरह उठा के वो एरिना को छोड़ के निकल जाते हैं। अब देखिए, ये कहना कि वो CM Punk के रिटर्न की वजह से गुस्सा है तो मुझे नहीं लगता है, क्योंकि CM Punk और ड्रू मैकेंटायर के बीच डब्ल्यू डब्ल्यू ई में रहते हुए ऐसा कुछ भी नहीं हुआ जिसके बाद कंट्रोवर्सी वगैरह हो जाए। मुझे लगता है ड्रू मैकेंटायर शायद अपनी हार से ना खुश हों या डब्ल्यू डब्ल्यू ई का जो उनको जिस तरह से ट्रीट कर रही है उससे वो नाराज़ हो सकते हैं। अब क्यों है क्या है ये तो खैर आने वाला टाइम बताएगा। तो ये था CM Punk के बाद सब कुछ OFF-AIR में क्या हुआ, उनसे रिलेटेड जो कुछ निकल कर आया वो मैंने आपको बताया। वीडियो यहाँ तक देखी और पसंद आई हो तो लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। मिलता हूँ जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.